Hello friends, welcome back again. So हम April 2023 की chronology को पढ़ रहे थे। लास्ट जो वीडियो नंबर सेवन था उसमें हमने पुरस्कार सम्मान तक की चीज़ों को देख लिया था। आज हम पढ़ेंगे खेल परिदृश्य को। तो जो लोग भी आरएस की तैयारी कर रहे हैं, आरएस प्रीलिम्स स्पेसिफिकली मैं कहूँगी, और आरपीएससी की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहाँ करंट अफेयर्स पूछा जाता है, तो आप ज़रूर से इस मैगजीन को रेफर कीजिए। आपके करंट अफेयर्स के लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है कि आप इस मैगजीन को अच्छी तरीके से दो तीन बार रिवाइज करके जाइए। आपके करंट अफेयर्स के मोस्टली एटी परसेंट क्वेश्चन आप यहाँ से सॉल्व कर पाएंगे, ये मेरी गारंटी है। <laughs> फिर उसके बाद में जो एसएससी बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं वो भी इसको रेफर कर सकते हैं। लास्ट वाला जो आपका अद्यतन सामान्य ज्ञान हम पढ़ेंगे, मिसलेनियस वाला, वो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रादेशिक परिदृश्य आप यहाँ पर स्किप कर सकते हैं। उसके अलावा आप पूरी मैगजीन पढ़िए, आपके लिए करंट अफेयर्स बहुत बेटर तरीके से आपके प्रिपेयर हो सकते हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करेंगे खेल परिदृश्य को। हाँ, इस मैगजीन का पीडीएफ मैंने अपलोड कर दिया है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, तो आप वहाँ जा कर के उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और आज हम पढ़ेंगे खेल परिदृश्य को, और फिर नेक्स्ट हमारा लास्ट जो वीडियो होगा वो अद्यतन सामान्य ज्ञान पर होगा। सभी वीडियोस के देखिए टॉपिक वाइज बनाए हुए हैं और थर्टी मिनट्स के अंदर अंदर है, तो बहुत ईजी है। आप वन पॉइंट फाइव की स्पीड में देखेंगे तो पंद्रह मिनट में आपका एक वीडियो कवर हो जाता है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो मैगज़ीन है उसको आप ओरिजिनल फॉर्म में पढ़ते हैं तो आपको एक एक चीज़ पता रहती है कि हमने ये चीज़ पढ़ी थी, ये चीज़ इसमें हमको स्किप करनी थी। तो आप आ, मेरा मानना ये है कि ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट होता है उसको हमेशा रेफ़र करने की कोशिश कीजिए, वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। आप इसको समझेंगे तब जब आप खुद से मैगज़ीन पढ़ेंगे और आपके हाथ नहीं कांपेंगे, आपको लगेगा कि नहीं मैं खुद पढ़ सकती हूँ इसको। तो और समरी वीडियोस होते हैं, उसमें क्या होता है कि देखिए उसमें एक टाइम लिमिट होती है कि हमको बीस मिनट में या हाफ आवर के अंदर या मैक्सिमम वन आवर के अंदर हमको हर चीज़ कवर करनी है, तो वो उस हिसाब से चीज़ों को कवर किया जाता है, जो कि ओरिजिनल चीज़ का मुकाबला वहाँ नहीं होता। तो आपका बेस अगर आपको स्ट्रॉन्ग करना है करंट अफेयर्स में तो आप ओरिजिनली चीज़ों को पढ़ने की आदत डाल, डाल, डालनी आपको चाहिए। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं खेल परिदृश्य को। और खेल परिदृश्य में पहली जो हमारी न्यूज़ है वो क्रिकेट से रिलेटेड है। क्रिकेट में हमको चार न्यूज़ इसमें पढ़नी है। एक तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो भारत ने सीरीज़ जीती है, टेस्ट सीरीज़, वो पढ़ेंगे। एक ईरानी कप जो है उसके बारे में पढ़ेंगे। एक वुमेंस प्रीमियर लीग जो है वो पढ़ना है, और एक लीजेंड्स क्रिकेट लीग मास्टर्स उस गेम के बारे में पढ़ना है। देखिए आर एस मेंस की बात करें तो वहाँ आपको स्पोर्ट्स का सेक्शन आपके अलग से पेपर है, आपको पढ़ना ही है। प्रीलिम्स की बात करें तो एक क्वेश्चन तो हमेशा आता ही है स्पोर्ट्स से रिलेटेड। मैं कई बार बताती हूँ कि या तो खिलाड़ी के नाम दे करके पूछ लेंगे, या वो कोई ऐसा अगर बड़ा आ, कोई ऐसे टूर्नामेंट हुआ है तो उसको लेकर के क्वेश्चंस जो है वो पूछ लेंगे। तो वो एक आध क्वेश्चन जो आपका है वो ना छूटे, उसके लिए आपको इस खेल परिदृश्य के दो पन्नों को भी अच्छे से पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। तो चलिए पहला जो है हमारा वो है वुमेंस प्रीमियर लीग, और ये पहली बार आयोजित हुआ है। और मेज़बान देश कौन था, कहाँ पर इसका आयोजन किया गया, तो भारत के मुंबई के अंदर जो हमारा वीर भगत सिंह स्टेडियम है वहाँ पर इसका आयोजन किया गया। इसके अंदर जो जिस टीम ने इसको जीता है वो है मुंबई इंडियंस, और दिल्ली कैपिटल्स को हरा करके मुंबई इंडियंस ने इसको जीता है। अगर आपने फर्स्ट वीडियो देखा होगा तो उसमें हरमनप्रीत कौर जो है उनकी फ़ोटो भी लगी हुई है। तो हरमनप्रीत कौर जो है वो मुंबई इंडियंस की कैप्टन है। और अगर बात करें दिल्ली कैपिटल्स की तो मेग लेनिंग जो है वो दिल्ली कैपिटल्स की कैप्टन है।
तो ये सब चीज़ें मैंने आपको बता दी कि ये पहला संस्करण है, ये वो सारी बातें। कैप्टन के बारे में थोड़ा ध्यान रखिएगा। फिर देखिए यहाँ पर जो है emerging player of the tournament जो है विकेट कीपर है मुंबई इंडियंस की यास्तिका भाटिया, उनको दिया गया है, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। फिर देखिए विजेता को छः करोड़ की राशि इसके अंदर प्रोवाइड की गई है। बस इतने ही फैक्ट्स आप इसमें ध्यान रखिए, ज़्यादा आप उलझे ना इसमें। ये ध्यान रखिएगा मुंबई इंडियंस ने इसको जीता है और कैप्टन का नाम ध्यान रखिएगा, इमर्जिंग प्लेयर का नाम आप ध्यान रखिएगा। इमर्जिंग प्लेयर के ऊपर तो क्वेश्चन एक बार आया हुआ भी है, आ, कोई और टूर्नामेंट था मतलब, और पूछा यही था कि emerging player of the series कौन था, टूर्नामेंट कौन था, ऐसा करके। नेक्स्ट देखिए लीजेंड्स क्रिकेट लीग मास्टर्स 2023। अब देखिए जो लीजेंड्स क्रिकेट लीग मास्टर्स है, ये भी मिक्स्ड जो प्लेयर्स होते हैं उनको लेकर के टीम बना करके खेला जाता है। इसको दोहा कतर के अंदर आयोजित किया गया था। तीन इसमें प्रतिभागी टीमें थी, एशिया एशिया लॉयंस जिसके की जो कैप्टन है वो पाकिस्तान के शाहिद अफरीदी रहे, इंडियन महाराजास, और इसके जो कैप्टन थे वो थे उपुल थरंगा, और फिर तीसरे हैं हमारे वर्ल्ड जायंट्स। तो इसके जो कैप, कैप्टन हैं, सॉरी जो इंडियन महाराजाज हैं उनके कैप्टन रहे भारत के गौतम गंभीर, और जो वर्ल्ड जायंट्स है उसके कैप्टन रहे थे उपुल थरंगा। तो हमको इतना तो नहीं ध्यान रखना है, ये तो मैंने बताया है कि जस्ट इसमें जो है कौन कौन से प्लेयर्स आपको मुख्यतः देखने को मिले। जो ये लीजेंड्स क्रिकेट लीग है, ये जो ट्रॉफी है ये एशियन लॉयंस ने जीती है, और किसको हरा करके जीती है तो वर्ल्ड जॉइंट्स को हरा करके जीती है। बस इतना ध्यान रह जाए वही बहुत है। तो एशिया लॉयंस ने इसको जीता है, किसको हराया है, वर्ल्ड जायंट्स को हरा करके इस ट्रॉफी को जीता है। कहाँ पर आयोजन हुआ था, दोहा कतर के अंदर आयोजन किया गया था। फिर देखिए इसके अंदर जो है उपुल थरंगा जो है उसको प्लेयर ऑफ, उनको प्लेयर ऑफ the series जो है इसमें घोषित किया गया है। और अच्छा वहाँ एक बार और मैंने मिस्टेकन बोल दिया कि जो वर्ल्ड जॉइंट्स है उसके कैप्टन थे ऑस्ट्रेलिया के अरान फिंच, और महाराजास के कप्तान तो गौतम गंभीर, मैंने सही बताया। पाकिस्तान के शाहिद अफरीदी एशिया लॉयंस के कैप्टन रहे। तो एक पाकिस्तान से, एक ऑस्ट्रेलिया से और एक भारत से, ये इनके कैप्टन रहे हैं। फिर देखिए यहाँ पर प्लेयर ऑफ the match जो है वो एशिया लॉयंस के अब्दुल रजाक को चुना गया है, और एशिया लॉयंस के ही उपुल थरंगा जो है उनको प्लेयर ऑफ the series जो है इसे इसमें दिया गया है। नेक्स्ट चलते हैं, ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध टेस्ट श्रृंखला भारत ने दो एक से जीती। अब देखिए भारत के अंदर एक, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में भारत के अंदर ही जो है एक तो टेस्ट मैचेस खेले गए और दूसरा जो वनडे मैचेस है वो खेले गए। तो अगर टेस्ट मैच की बात करें जिसका कि नाम बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी भी है, उसमें तीन एक उसमें चार टेस्ट मैचेस हुए थे जिसके, जिसको कि भारत ने जो है इस श्रृंखला को जो है इसको हरा करके, ऑस्ट्रेलिया को हरा करके इसको जीता है। अब कहाँ कहाँ हुआ इतना तो ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं, जैसे इसमें लिखा है नागपुर में हुआ पहला मैच, फिर उसके बाद दिल्ली में, फिर इंदौर में, फिर ऑस्ट्रेलिया टीम इसमें विजय रही। फिर चौथा जो है वो अहमदाबाद में हुआ। इतने आपको नहीं याद रखने हैं, ये ध्यान रखिएगा कि एक तो टेस्ट मैच हुआ, चार मैचेस वाला टेस्ट मैच हुआ और तीसरा जो, दूसरा जो है वो वनडे मैच हुआ। तो टेस्ट मैच की बात करें तो इसमें भारत ने इसको जीता है ऑस्ट्रेलिया को हरा करके, और इस टेस्ट मैच को बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी भी कहा गया है। और इसमें जो है आर अश्विन और रविंद्र जडेजा को संयुक्त रूप से प्लेयर ऑफ the series घोषित किया गया है। इसमें जो कैप्टन थे हमारे वो थे रोहित शर्मा और ऑस्ट्रेलिया टीम के कैप्टन थे पैट कमिंस। फिर अगर हम बात करें आ, अच्छा एक चीज़ और इसमें कि हमारे यहाँ से डेब्यू करने वाले कुछ खिलाड़ी हैं, नए खिलाड़ी के एस भरत और सूर्य कुमार यादव, और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से जो डेब्यू किया है वो टॉड मर्फी और मैथ्यू कुन्हमान ने जो है वो किया है। तो अब देखिए इसमें ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है कि अगर मान लीजिए आपसे प्लेयर पूछ लिया जाए कि ये प्लेयर किससे संबंधित है, तो आप ध्यान रखिएगा कि ये जैसे सूर्य कुमार यादव देख करके पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए कि क्रिकेट से संबंधित है, ठीक है। फिर देखिए जो वनडे सीरीज़ है, वनडे सीरीज़ यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने जीती है। तो ये तीन एक दिवसीय मैचों की श्रृंखला थी, ये भी भारत में ही खेली गई और इसमें जो है मेज़बान भारतीय टीम को हरा करके ऑस्ट्रेलिया ने इस सीरीज़ को जीता है। और इसमें ये मैचेस कहाँ कहाँ हुए हैं ये आपको नहीं देखना है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं मिशेल मार्श, इनको प्लेयर ऑफ the series यहाँ पर घोषित किया गया है। तो ये आपको ध्यान रहेगा। पहली तो है एक दिवसीय श्रृंखला, sorry test series, test series Bharat ने जीती और जो वनडे सीरीज़ है वो जीती गई किसके द्वारा, ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। और कहाँ पर इनका आयोजन किया गया, तो ऑस्ट्रेलिया में। अब लास्ट हम पढ़ लेते हैं ईरानी कप को लेकर के। तो ईरानी कप 2022-23, अब देखिए ये जो ईरानी कप है ये खेला जाता है जो रणजी ट्रॉफी विजेता टीम होती है वो और जो शेष भारत की जो टीम होती है उसके बीच में इसको प्ले किया जाता है। तो शेष भारत का मतलब ये है कि भारतीय जो अलग जो टीम्स बनाई हुई होती है उसको शेष भारत का नाम दिया जाता है। तो उन टीमों के बीच में इसको प्ले किया जाता है। और इस बार जो है रणजी ट्रॉफी विजेता थी मध्य प्रदेश की टीम और शेष भारत की जो टीम है इसके बीच में इसको खेला गया ग्वालियर के अंदर, ठीक है। तो मध्य प्रदेश ग्वालियर में ये ईरानी ट्रॉफी खेली गई खेली गई थी और इसके अंदर जो शेष भारत वाली जो टीम है उसने टू थर्टी एट रन से इसको जीता है। अगर हम बात करें इनके कैप्टन्स की, तो जो इस मैच में शेष भारत की जो टीम है उसके कैप्टन थे मयंक अग्रवाल और मध्य प्रदेश टीम के कैप्टन थे विकेट कीपर हिमांशु मंत्री। और इसके अंदर प्लेयर ऑफ the match घोषित किया गया यशस्वी जायसवाल को। तो इतना अगर आप ध्यान रखें खूब है कि इसमें जो है शेष भारत वाली जो टीम है इस बार ईरानी कप जो है उनके द्वारा जीता गया है। किसके बीच में खेली जाती है, तो रणजी ट्रॉफी विजेता जो टीम होती है वो और जो बाकी की जो टीम्स होती है उनके बीच में इसको खेला जाता है। और तीसवीं थर्टीएथ टाइम है, तीसवीं बार है कि ये जो है शेष भारत इस कप को जीतने में यहाँ पर सफल रहा है। चलते हैं नेक्स्ट हमारे स्पोर्ट्स पे जो कि है बॉक्सिंग। अब देखिए अगर आपको फर्स्ट वीडियो याद हो तो हमने वहाँ पर भी पढ़ा था कि ये जो IBA women's world boxing championship हुआ है नई दिल्ली के अंदर, ये ये भी देख लीजिएगा कि ये नई दिल्ली के अंदर इसका आयोजन हुआ है, यानी इंडिया के अंदर ही इसका आयोजन हुआ था और ये इसका थर्टीन्थ एडिशन था। इसमें इस बार जो टॉप रैंकिंग है वो हमारे भारतीय महिला मुक्केबाजों की बदौलत जो है हमको फ़र्स्ट रैंकिंग इसमें जो है वो मिली है। सेकंड रैंक अगर आप देखें तो चाइना को और थर्ड रैंक जो है वो रशिया को मिली है। वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बड़ी बात यह है कि भारत ने 16 साल के अंतराल के बाद में जो है चार स्वर्ण पदक जीत करके पदक तालिका में शीर्ष स्थान को प्राप्त किया है। अब आपको ये जो महिला बॉक्सर्स हैं इनके सबके नाम आपको पता होने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में आपसे डायरेक्टली प्लेयर को लेकर के क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा या फिर I B A women's world boxing championship में किसने स्वर्ण पदक जीते हैं उनको लेकर के नाम पूछ लिए जाएँगे। तो आपको चारों के नाम यहाँ ध्यान रखने हैं। देखिए यहाँ पर ये फोटोज़ भी दे रखी है, यहाँ देखते हैं। स्वर्ण पदक विजेता जो हमारी भारतीय महिला हैं, एक तो है नीतू घंघास जो कि जो है 48 केजीज़ में है, लेकिन इतना आपको याद नहीं रखना है। और इतना देखिए इसमें एमसी मैरी कॉम के बाद भारत की दूसरी वर्ल्ड चैंपियन जो है वो बनी है। स्वीटी बूरा है और ये 2014 में विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक पदक भी जो है वो जीत चुकी हैं। निखत जरीन, इनके ऊपर तो क्वेश्चन आया भी था सीईटी के अंदर, और इन्होंने जो है 26 वर्ष की निखत जरीन लगातार दूसरी बार विश्व चैंपियन चैंपियन बनकर इतिहास रचा है और एमसी मैरी कॉम के बाद एक से अधिक पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय महिला मुक्केबाज जो है वो बन गई है। लास्टली है लवलीना बोरगोहेन, ये टोक्यो ओलंपिक में पदक विजेता भी रह चुकी हैं, 75 किलोग्राम के अंदर खेलती हैं। यह विश्व चैंपियनशिप में लवलीना का पहला स्वर्ण पदक है और इससे पहले 2018 और 19 में कांस्य पदक भी ये विश्व चैंपियनशिप में जीत चुकी हैं। तो अगर एमसी मैरी कॉम की बात करें तो वो तो लगातार छः बार जो है वो वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप जीत चुकी हैं। उसके अलावा जो ये बॉक्सर्स हैं इनके नाम आपको ध्यान रखने हैं, एक तो है नीतू घंघास, दूसरे स्वीटी बूरा, निखत जरीन और लवलीना बोरगोहेन। ठीक है, अब चलते हैं बैडमिंटन पे। बैडमिंटन पे क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो ये तो बहुत छोटी सी है इसमें न्यूज़, अगर आप ध्यान रखना चाहें कि भाई Yonex all England open badminton championship तो जो है अगर ये योनेक्स टूर्नामेंट के बारे में पूछे तो आपको पता होना चाहिए कि ये बैडमिंटन से संबंधित है। इसमें भारत का कोई वैसे इसमें रोल है नहीं क्योंकि भारतीय टीम से कोई जीता नहीं है। तो यहाँ देखिए कि बर्मिंघम इंग्लैंड के अंदर इसका आयोजन किया गया। इसके अंदर चाइना के ली शिफेंग जो है उन्होंने पुरुषों का खिताब जीता है और महिलाओं में अगर हम बात करें तो ये दक्षिण अफ्रीका लिखा है, यहाँ पर जो है दक्षिण कोरिया होगा। आन से यंग जो वहाँ की खिलाड़ी है उन्होंने इसको जीता है। तो अगर आप ध्यान रखना चाहें तो रख सकते हैं, बाकी इतना इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये नहीं है। चलते हैं फुटबॉल पे। फुटबॉल में पहला जो कप है वो है हीरो संतोष ट्रॉफी। तो अब देखिए संतोष ट्रॉफी का आप थोड़ा ध्यान रखिएगा कि संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है, तो फुटबॉल से संबंधित है। और ये अभी खेला गया था जो सऊदी अरेबिया का रियाद के अंदर किंग फयाद स्टेडियम है, इंटरनेशनल स्टेडियम है, वहाँ पर इसको प्ले किया गया। और इसमें कर्नाटका ने जो है वो मेघालय को हरा करके जो है इसको जीता है। और कर्नाटक जो इससे मतलब इसको जो है लगातार कर्नाटक ने चौथी बार जो है इसको जीता है। पांचवी बार सॉरी इसको, इस प्रतिष्ठित पुरस्कार को, इस ट्रॉफी को जीता है। और और तो इसके अलावा इसमें कोई इंपॉर्टेंट बात है नहीं, ये ध्यान रखिएगा कि पांचवी बार लगातार जीता है। और उसके अलावा ये संतोष ट्रॉफी किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। कर्नाटक ने मेघालय की टीम को हरा करके इसको जीता है। फिर चलते हैं शूटिंग में, निशानेबाजी में। अब देखिए जो शूटिंग है उसके अंदर भी आईएसएसएफ की निशानेबाजी वर्ल्ड कप जो है वो आयोजित किया गया, यानी कि इसके अंदर भी ये वर्ल्ड कप के बारे में ही आपको पढ़ना है। ये जो है अभी भोपाल जो है भारत के अंदर मध्य प्रदेश में, वहाँ इसका आयोजन किया गया था। इसके अंदर भारत को कौन सी रैंकिंग मिली है? तो भारत इसमें पदक तालिका में सेकंड पोजीशन पे आया है। फर्स्ट पोजीशन पे यहाँ पर चाइना रहा है। तो भारत ने एक स्वर्ण पदक जीता है, एक रजत पदक जीता है और पांच जो है वो ब्रॉन्ज मेडल या कांस्य पदक जीते हैं। अब हमारे कौन से खिलाड़ी हैं जिन्होंने स्वर्ण पदक दिलाया है, उनका नाम आप ध्यान रखिएगा। तो देखिए स्वर्ण पदक में सरबजोत सिंह है। अगर आपको ये शूटिंग वाला चैंपियनशिप ना भी याद रहे, आप खिलाड़ी के नाम जरूर ध्यान रखिए। जैसे सरबजोत सिंह आपको दे दे कि निम्न में से ये खिलाड़ी किससे संबंधित है, आपको पता होना चाहिए शूटिंग के ये खिलाड़ी हैं। फिर देखिए रजत पदक भी हमें एक ही मिला है, तो उसके अंदर वरुण तोमर और रिदम सांगवान जो है उनको मिक्स्ड पिस्टल टीम के अंदर जो है वो ये पुरस्कार दिया गया है। तो इनके नाम भी आपको ध्यान रखने हैं कि ये किससे संबंधित है, शूटिंग से संबंधित है। फिर आप जानते हैं कुछों के नाम तो आपको पता है, जैसे रुद्रांश बाला साहेब पाटिल हम पहले पढ़ चुके हैं, मनु भाकर है और वरुण सिंह तोमर जो ऊपर आया है, ये तीनों जो हैं इन्होंने कांस्य पदक में भी अपना नाम दर्ज करवाया है। ठीक है, तो आप एटलीस्ट सरबजोत सिंह और जो वरुण तोमर, रिदम सांगवान और मनु भाकर, इनके नाम तो आपको ध्यान रखने हैं। फिर चलते हैं हम नेक्स्ट टेनिस के ऊपर। टेनिस में देखते हैं क्या कौन सा कप है इंपॉर्टेंट। अब देखिए टेनिस वाला जो ये, ये खिताब है, इसके अंदर सबसे पहली चीज़ तो हमें सिर्फ इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको ध्यान रखना है। हमारे इंडिया में जो रोहन बोपन्ना है, जो 43 वर्षीय मतलब एक, एक एज पे हैं खिलाड़ी, और मैथ्यू एबडन जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी, इन्होंने Indian Wells Masters tennis tournament का पुरुष डबल्स का खिताब जीता है। तो ये जो मैथ्यू एबडन है ये है ऑस्ट्रेलिया के, और भारत के हैं रोहित बोपन्ना। और इनका देखिए एक जो है यहाँ पर एक क्या कहें उसको अचीवमेंट भी है कि 43 वर्षीय बोपन्ना एटीपी मास्टर्स में 1000 टाइटल जीतने वाले सबसे उम्र दराज खिलाड़ी बन गए हैं। तो आप ध्यान रखिएगा खिलाड़ी के बारे में कि ये टेनिस से संबंधित भारतीय खिलाड़ी हैं और इन्होंने अभी हाल ही में जो है जो है Indian Wells Masters tennis tournament का पुरुष डबल्स का खिताब जीता है। उसके अलावा आप सारी चीज़ों को स्किप कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे फैक्ट्स हो जाएंगे फिर तो, बहुत सारे खिलाड़ी हैं। भारतीय खिलाड़ियों के नाम आपको पता होने चाहिए और अदर खिलाड़ियों के तो इतना कोई आवश्यक नहीं है, नहीं पूछा जाता एग्जाम में। फिर चलते हैं नेक्स्ट एथलेटिक्स पे। तो इसके अंदर तो देखिए कि एक छोटी सी न्यूज़ है कि जैस्मिन एल्ड्रिन ये एक तमिलनाडु के खिलाड़ी हैं और ये एथलेटिक एथलीट हैं। तो एथलेटिक्स में जो पुरुषों की लंबी कूद होती है उसमें इन्होंने राष्ट्रीय रिकॉर्ड कायम किया है। तो 8.42 मीटर की कूद लगा करके जो है इन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया है यहाँ पर। तो इतना ही ध्यान रखिएगा कि जैस्मिन एल्ड्रिन कौन से खेल से संबंधित है या कौन से प्लेयर हैं, तो ये एक एथलीट हैं, ये आपको पता होना चाहिए बस। उसके अलावा ज़्यादा इसमें चीज़ें नहीं पढ़नी है। फिर चलें टेबल टेनिस के ऊपर।
तो देखिए इसमें जो ये चैंपियनशिप है ये कोई अंतर्राष्ट्रीय टाइप की चैंपियनशिप तो नहीं है, ये एक अंतर्राज्यीय और राष्ट्रीय स्तर की चैंपियनशिप है जिसको कि जम्मू कश्मीर के अंदर आयोजित किया गया। 26 सालों के बाद जम्मू कश्मीर को जो है वो मेज़बानी मिली है इसकी। अगर हम देखें तो इसके अंदर जो है इस प्रतियोगिता में पेट्रोलियम स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड के साथियान गुणशेखरन ने पुरुष एकल का और आरबीआई की अकुला श्रीजा ने महिला एकल का खिताब जीता है। इसके अलावा भी काफ़ी सारे नाम हैं, लेकिन मुझे लगता है कि आपको इस पूरी न्यूज़ को स्किप कर देना चाहिए, ये एग्जाम में नहीं पूछने जैसा कुछ इसमें है नहीं। फिर देखिए बिलियर्ड्स की बात करते हैं, स्नूकर जिसको कहते हैं, तो इसका आयोजन अभी Asian snooker and English billiards championship का आयोजन दोहा कतर में किया गया। और कुछ एक खिलाड़ी ही हैं जो हमारे बिलियर्ड्स के अंदर इंपॉर्टेंट है, जैसे भारत के जो खिलाड़ी हैं उनके बारे में ही हम पढ़ेंगे। यहाँ देखिए, अगर आप देखेंगे इस चैंपियनशिप में एशियन बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2023 पुरुष वर्ग में हंड्रेड अप प्रारूप के अंदर जो है पंकज आडवाणी जो भारत से हैं, उन्होंने लगातार दूसरी बार और कुल नौ बार एशियन बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का खिताब जीता है। उपविजेता की बात करें तो वो है ब्रिजेश दमानी जो कि भारत के हैं। तो इन दोनों का नाम आप ध्यान रखिएगा क्योंकि बिलियर्ड्स से संबंधित बहुत कम खिलाड़ी हैं भारत से। तो एक तो पंकज आडवाणी है और दूसरे हैं ब्रिजेश दमानी। और अगर कोई नाम आपके दिमाग में आता है बिलियर्ड से संबंधित, स्नूकर से संबंधित किसी खिलाड़ी का, तो आप ज़रूर से कमेंट सेक्शन बताएँ। उनके ऊपर क्वेश्चन कई बार एग्जाम्स में आ चुका है। हालाँकि एग्जाम कौन से में आया था, पीटीईटी वाले ऐसे पेपर्स में मैंने देखा था उसका क्वेश्चन, तो आप बताइएगा कि कौन से खिलाड़ी हैं बिलियर्ड्स के जो कि चर्चा में हैं। चर्चा में मतलब कि जो कि एक जिन्होंने अपना एक अच्छा अचीवमेंट हासिल किया है बिलियर्ड्स के अंदर। तो फिर चलते हैं नेक्स्ट आर्चरी में। सो, इसको तो फ्रेंड्स हम कट कर देते हैं, ये भी कुछ काम का है नहीं विशेष। आगे चलते हैं प्लेयर इन न्यूज़। तो देखिए रानी रामपाल जो हैं एक हॉकी की स्टार हैं, आपको पता है हॉकी की खिलाड़ी हैं। इनके नाम पर अभी जो रायबरेली का जो स्टेडियम है उसका नेम चेंज करके Rani's girl girls hockey turf रखा गया है। तो ऐसी उपलब्धि हासिल करने वाली ये पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं। तो ये ध्यान, नाम ध्यान रखना रखना होगा आपको। रानी रामपाल पहली बात तो हॉकी से संबंधित है और इनके नाम पर रायबरेली का जो स्टेडियम है उसका नाम बदल करके Rani's girl girls hockey turf रखा गया है। फिर देखिए एक ग्रैंड मास्टर हैं डी गुकेश, आपको पता है डी गुकेश के बारे में हमने पढ़ा है। ये जो है शतरंज से संबंधित खिलाड़ी हैं और इनको अगेन जो है प्लेयर ऑफ the year का अवार्ड दिया गया है। ठीक है, तो 2022 में गुकेश ने 2700 ईएलओ रेटिंग का आंकड़ा पार करने वाले छठे भारतीय बने थे और वह 2700 से ऊपर की रेटिंग वाले देश के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर भी हैं। ठीक है, तो प्लेयर का नाम आप ध्यान रखिएगा विशेष रूप से कि किससे संबंधित है, बाकी आपको अचीवमेंट पता रहे ना रहे, लेकिन ये ज़रूर पता होनी चाहिए। फिर देखिए अब देखिए क्योंकि शतरंज से संबंधित है तो जो एशियाई शतरंज महासंघ है उन्होंने ये पुरस्कार बांटे हैं। तो पहला तो आपको जो है ग्रैंड मास्टर डी गुकेश को प्लेयर ऑफ the year का अवार्ड मिला है। उसके अलावा अगर आप देखें तो अखिल भारतीय शतरंज महासंघ जो है इसको मोस्ट एक्टिव फेडरेशन का अवार्ड भी दिया गया है, यानी सबसे सक्रिय जो महासंघ है उसका पुरस्कार भी अखिल भारतीय शतरंज महासंघ को दिया गया है। मैन ऑफ द ईयर का पुरस्कार जो मुख्यमंत्री है तमिलनाडु के एम के स्टालिन, उनको दिया गया है। क्यों दिया गया है? क्योंकि इन्होंने जो फिडे शतरंज ओलंपियाड है इसके बारे में याद कीजिए, हम पढ़ चुके हैं, तो उसकी सफल मेजबानी बहुत ही कम शॉर्ट नोटिस पे, चार महीने के शॉर्ट नोटिस पे इन्होंने आयोजित की थी, इसलिए ये पुरस्कार मैन ऑफ द ईयर का पुरस्कार जो है एशियाई शतरंज महासंघ के द्वारा इनको दिया गया है। फिर देखते हैं best women's team of the year, ये महिला जो भारतीय महिला टीम है उसमें Koneru Humpy, D Harika, R Vaishali, Tania Sachdev और भक्ति कुलकर्णी को कांस्य पदक जीतने के लिए दिया गया है। ये सारी ही जो है वो जो है चेस से संबंधित खिलाड़ी हैं, ये आपको पता होना चाहिए। अब आपसे बोल दें कि डी हरिका का संबंध निम्न में से किस खेल से है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये चेस से संबंधित खिलाड़ी है। कोच ऑफ द ईयर का अवार्ड देखें तो grand master R B Ramesh जो हैं, जो कि पुरुषों के कोच हैं, और ग्रैंड मास्टर अभिजीत कुंते जो महिलाओं के कोच हैं, इनको दिया गया है। तो ये सभी चेस से संबंधित पुरस्कार हैं जो हमने यहाँ पर अभी पढ़े। डी गुकेश का नाम आपको ध्यान रखना है और जो यहाँ पर प्लेयर्स के नाम दिए गए हैं उनके नाम भी आप ध्यान रखिएगा। अब हम चलते हैं यहाँ पर शॉर्ट न्यूज़ पर, तो इसको भी जल्दी से देख लेते हैं, इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं। फ्रेंड्स, ये जो वन लाइनर फैक्ट्स है इसके अंदर हम वही चीज़ें पढ़ेंगे जो कि इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब जो भारतीय खिलाड़ियों ने जो कुछ जीता है अगर, या फिर कोई अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट होगा तो ही हम उसको कवर करेंगे, बाकी हम उन चीज़ों को स्किप करते जाएंगे। तो आप भी अगर ये स्ट्रेटेजी अपनाएंगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो क्वेश्चन के हिसाब से हम इसको पढ़ेंगे। देखिए, छब्बीस मार्च को हरियाणा के अंदर जो है नौवीं सीनियर राष्ट्रीय महिला कबड्डी चैंपियनशिप हुई, यानी नेशनल लेवल की कबड्डी चैंपियनशिप हुई। इसमें मेज़बान हरियाणा टीम थी, इसको हरा करके किसने खिताब जीता है, तो ये राष्ट्रीय लेवल का खिताब है और ये हिमाचल प्रदेश ने जीता है। फिर देखिए नेक्स्ट जो है वो है कि अभी जो है बासेल के सेंट जैकबशाला एरिना में खेले गए स्विस ओपन बैडमिंटन 2023 के फाइनल में भारतीय जोड़ी चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी ने किसे हरा करके ये खिताब जीता है, तो टेन कियांग और रेन जियांग जो दोनों ही चाइना से हैं उनको हरा करके जीता है। तो आप पहले तो ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो चिराग शेट्टी है और सात्विक साईराज है ये दोनों ही जो है बैडमिंटन से संबंधित खिलाड़ी है। बाकी क्या जीता है क्या नहीं जीता है वो एक अलग मैटर है, उसको आप नहीं याद रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं। फिर देखिए जापान के नोमी में एशियाई 20 किलोमीटर रेस वॉकिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक किसने जीता है, तो भारत के अक्षयदीप सिंह जो है उन्होंने इसमें एक एथलीट हैं और स्प्रिंटर हैं और इन्होंने इस रेस के अंदर भारत के लिए खिताब जीता है। फ्लोरिडा यूएसए में पीजीए टू पीजीए टूर सत्र 2023 की गोल्फ प्रतियोगिता के अंदर वॉल्सपर चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है, तो टेलर मूर जो अमेरिका के हैं उन्होंने जीता है। उसके अलावा इसको अगर आप नहीं भी पढ़ेंगे तो भी चलेगा क्योंकि ये हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर आप ये न्यूज़ भी छोड़ दीजिए, ये भी छोड़ दीजिए, अहमदाबाद वाली पे आइए।
अहमदाबाद के अंदर जो गुजरात है वहाँ पर पीजीटीआई सत्र 2023 की गोल्फ प्रतियोगिता, जिसको कि गुजरात ओपन गोल्फ चैंपियनशिप 2023 का खिताब जो है इसमें किसने जीता है? तो भारत के अमन राज जो है वो उन्होंने इस खिताब को जीता है। तो देखिए ऊपर अक्षयदीप सिंह जो भारत से हैं वो भी, वो तो है रेसर और उस, और नीचे अमन राज जो है वो गोल्फर हैं। तो ये अभी इन्होंने खिताब जीता है गुजरात ओपन गोल्फ चैंपियनशिप 2023। तो ये नाम ध्यान रखिएगा इनका। फिर चलते हैं नेक्स्ट जो है 4 मार्च 2023 को उर्मिया ईरान में संपन्न जूनियर कबड्डी चैंपियनशिप का खिताब जो है वो किस देश ने जीता है? भारत ने किस देश को हरा करके खिताब जीता है? तो ईरान को हरा करके भारत ने ये खिताब जीता है। ईरान में कौन सा खिताब है? जो कबड्डी चैंपियनशिप है, जूनियर कबड्डी चैंपियनशिप, वो खिताब। फिर देखिए नेक्स्ट जो है इस वाले को छोड़िए 2023 वाला, ये देखिए वर्ष 2023 से 27 के लिए अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल महासंघ यानी फीफा के अध्यक्ष पद पर दोबारा से किसे पुनर्नियुक्ति मिली है? तो जियानी इन इन्फेंटिनो, जियानी इन्फेंटिनो नाम के जो व्यक्ति हैं इनको दोबारा से फीफा का जो है वो अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। फिर देखिए भारतीय पैरालंपिक संघ ने पैरा एथलीटों की सहायता के लिए किन दो संगठनों के साथ समझौता हाल ही में किया है? तो पैरा एथलीटों के लिए जो भारतीय पैरालंपिक संघ है उसने मेकर्स हाइव और विलय स्पोर्ट्स जो है उसके साथ में अभी हाल ही में समझौता किया है। फिर देखिए यहाँ पर आइए ऑस्ट्रेलिया टीम को देखिए। ऑस्ट्रेलिया टीम के पूर्व कप्तान हैं जिन्होंने अभी 2023 के अंदर क्रिकेट करियर से संन्यास लेने की घोषणा की है। तो टिम पेन जो ये खिलाड़ी है उन्होंने घोषणा की है। तो नाम ध्यान रखिएगा, हो सकता है पूछ ले कि टिम पेन अभी हाल ही में जिन्होंने संन्यास लिया है क्रिकेट से, तो ये किस टीम से संबंध है या किस देश से इनका संबंध है? तो ये ऑस्ट्रेलिया टीम के पूर्व कप्तान रहे हैं। फिर देखिए आईसीसी ने 2023 का महिला प्लेयर ऑफ द मंथ किसे चुना है? तो एशले गार्डनर जो कि ऑस्ट्रेलिया से उनको चुना है। आईसीसी ने 2023 का फरवरी 2023 का पुरुष प्लेयर ऑफ द मंथ किसे चुना है? तो हैरी ब्रुक जो है इंग्लैंड के, उनको चुना है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है रिसेंट अगर कोई एग्जाम है उसके लिए, क्योंकि प्लेयर ऑफ द मंथ के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ भी है पहले। फिर देखिए 19 मार्च 2023 को, अच्छा इसको छोड़ दीजिए, ये काट दीजिए, ये मैंने यहाँ पर कट कर रखा है, इसको नहीं पढ़ना है। फिर देखिए मार्च 2023 में हॉकी इंडिया ने किसे भारतीय पुरुष हॉकी टीम का हेड कोच नियुक्त किया है? तो पुरुष हॉकी टीम का हेड कोच अभी कौन है? क्रेग फुल्टन है। भारत की त्रिकुट त्रिकूद, सॉरी त्रिकूद खिलाड़ी जिस पर राष्ट्रीय डोपिंग एजेंसी जो नाडा है उन्होंने प्रतिबंध लगाया है एक स्टेरॉयड को लेने का, तो वो है ऐश्वर्या बाबू। तो इनका नाम भी आप ध्यान रख सकते हैं जिन पर अभी हाल ही में प्रतिबंध लगे हैं। तो ये त्रिकूद खिलाड़ी हैं, त्रिकूद खिलाड़ी हैं जिसको जंपी बोलते हैं आई थिंक. फिर देखिए 28 फरवरी 2023 को पुणे में एटी फोर्थ सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप में पुरुष और महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो मिथुन मंजुनाथ और अनुपमा उपाध्याय जो है उन्होंने ये खिताब जीता है किसमें? बैडमिंटन चैंपियनशिप में। तो राष्ट्रीय है, हालांकि इतना कोई चर्चित नहीं है, तो फिर भी देख ले, देख सकते हैं इसको आप। फिर देखिए 26 से 28 मार्च 2023 को दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में 20वीं राष्ट्रीय स्तरीय वरिष्ठ पुरुष और महिला पैरा पावर पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में राजस्थान के किस खिलाड़ी ने 107 भार वर्ग में 146 किलोग्राम वजन उठाकर रजत पदक जीता है। ये आप ध्यान रख सकते हैं, यहाँ पर स्टार भी लगा सकते हैं। तो मिलन श्रीवास्तव जो जोधपुर के हैं, उन्होंने ये जो पावर लिफ्टिंग है उसके अंदर ये खिताब जीता है। तो मिलन श्रीवास्तव हो सकता है चर्चा में आपसे रहे खिलाड़ी कुछ पूछ ले एग्जाम में। तो हाल ही में फीफा वर्ल्ड कप एवं एक सौ वे अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाले दुनिया के पहले फुटबॉलर कौन बने हैं? तो वो है लियोनेल मेसी, हम सबके प्यारे लियोनेल मेसी अर्जेंटीना के। तो इन्होंने एक जो है हंड्रेड गोल करने का खिताब अपने नाम पर किया है। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा स्पोर्ट्स वाला। I know थोड़ा सा बोरिंग है आप लोगों के लिए, लेकिन आप अगर आपको कुछ भी इसमें लगता है कि याद नहीं हो रहा है, याद नहीं हो रहा है, क्या करें, तो आप सिर्फ जो है प्लेयर्स के नाम को देखते रहिए क्या कि जो भी बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं, चेस में हो चाहे क्रिकेट में हो हॉकी में हो, उनके नाम आप ज़रूर याद करके रखिए कि भाई ये प्लेयर किस खेल से संबंधित है। तो आप कम से कम आपको ये रहेगा कि कम से कम प्लेयर का क्वेश्चन आएगा तो मेरा गलत नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसके अंदर हम पढ़ेंगे अब हमारा लास्ट वाला पोर्शन, जो इसमें हम मिसलेनियस चीज़ों को पढ़ेंगे। तो जो एसएससी बैंकिंग की तैयारी वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन उनको मिलेंगे अपने एग्जाम्स में। सो मिलेंगे हम अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर और हम इस लास्ट पोर्शन को भी जल्दी कवर कर देंगे। Thank you very much for listening.